नमस्कार, मैं विक्रम सिंह, निदेशक मौसम केंद्र देहरादून से। उत्तराखंड के लिए मौसम की बात करें, आज 27 दिसंबर हो गई है। तो आज रात्रि से आप देखेंगे कि जो एक पश्चिम विक्षोभ निकल रहा है, उसकी वजह से जो मौसम की गतिविधियाँ हैं कुछ वो उत्तराखंड में देखने को मिलेंगी। तो आप देखेंगे कि आज रात्रि से, मध्य रात्रि से जो गढ़वाल क्षेत्र है उत्तराखंड का, उसमें अनेक जगहों में हल्की से मध्यम बारिश और बर्फबारी वो देखने को मिलेगी। जहाँ तक बर्फबारी का सवाल है, वो 2500 मीटर या उससे अधिक ऊंचाई वाले जो क्षेत्र है वहाँ पर देखने को मिलेगी। और कल सुबह से लेके या परसों मॉर्निंग तक, अगर उनतीस तारीख के मॉर्निंग तक की बात करें तो जो और भी हमारा कुमाऊं क्षेत्र है उसमें भी गतिविधियाँ मौसम की देखने को मिलेगी। तो 28 को आप ये कह सकते हैं कि कुमाऊं क्षेत्र में कुछ जगहों में हल्की या बहुत हल्की बारिश बर्फबारी वो देखने को मिलेगी। लेकिन जहाँ तक गढ़वाल क्षेत्र की बात है तो यहाँ पे कल भी जो है या अनेक जगहों तक में हल्की से मध्यम बारिश या बर्फबारी जो है वो देखने को मिलेगी। तो बर्फबारी की जहाँ तक बात, जैसे मैंने बोला 2500 मीटर या उसके आसपास तक के जो एरियाज है वहाँ तक वो मिलेगी, या उससे अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्र है वहाँ पर मिलेगी। लेकिन उससे लोअर जो एरियाज है वहाँ पर रेनफॉल है, या फिर आप ये कह सकते हैं कि ओलावृष्टि भी इस दौरान देखने को मिलेगी। तो वो भी कहीं कहीं पर प्रदेश में आज रात्रि से अगले जो 24 घंटे हैं उसके दौरान ओलावृष्टि भी देखने को मिलेगी। साथ में आप देखेंगे कल 28 को जो जो दिन के तापमान है वो काफ़ी गिरेंगे। आप ये कह सकते हैं कि 4 से 5 डिग्री, अगर हम मैदानी क्षेत्रों में मैं बात करूं, इतनी गिरावट उसमें आएगी। जो आज मैक्सिमम टेम्परेचर रहेंगे उससे इतना डिग्री कम हो जाएगा वो 4 से 5 डिग्री तक। और पहाड़ की पहाड़ी क्षेत्रों में बात करें तो वहाँ जो गिरावट है वो 8 से 10 तक भी जा सकती है मैक्सिमम टेम्परेचर में। तो दिन में मैं ये कहूँगा कि कल जो है, खासकर अगर बात करें 28 तारीख को, तो दिन में वो ठंडा रहने वाला है, शीत दिवस वाली जो स्थिति है वो देखने को मिल सकती है। साथ में मिनिमम टेम्परेचर्स भी कम रहने वाले है। रात में ओलावृष्टि या जो साथ में आप ये कहिए कि जो स्नोफॉल होगी हाई रिचेज में, तो उनकी वजह से भी जो है कुछ जगहों में कोल्ड वेव कंडीशंस भी उस तरह की चीज़ भी देखने को कल भी मिल सकती है सुबह के समय। लेकिन परसों उनतीस को आप देखें तो जो कोल्ड वेव है वो कुछ क्षेत्रों में देखने को मिलेगी उनतीस तारीख को। हालांकि जो उनतीस को है मौसम साफ होना शुरू हो जाएगा और दिन के जो तापमान है वो बढ़ने शुरू हो जाएंगे, और उनतीस के आगे तो फिर मौसम साफ है आगे 4 से 5 दिन। तो यही अभी बताना चाहेंगे मौसम में। नमस्कार।